जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी को मालूम है, कोई भी वैकेंसी आती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाती है। तो आज की डेट में आपके लिए लेकर आए हैं एक नई वैकेंसी के बारे में जानकारी, जो कि ये वैकेंसी निकल के आ रही है रेलवे के अंतर्गत, जहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं साफ तौर पर लिखा भी गया है, भारत सरकार रेल मंत्रालय रेलवे भर्ती बोर्ड के अंतर्गत ये Notification जारी किया गया है। अब यहाँ पर इसके बारे में डिटेल में आपको जानकारी दे उससे पहले मैं आपको बता दूँ, यदि आप ITI के छात्र हैं और इस तरह की वैकेंसी के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो पर एक लाइक करें और इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे जरूर दबाएँ। अब यहाँ पर इसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं कब से ये फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या रखी गई है। तो सबसे पहले ही आप यहाँ पर देख लीजिए आवेदन प्रारंभ होने की तिथि, जो कि 9/3/2024 से ये जो फॉर्म है भरना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर शुल्क के भुगतान सहित आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 8/4/2024। अब यहाँ पर बात करते हैं शुल्क भुगतान में किसी भी तरह की यदि यहाँ पर दिक्कत हो रही है या आप फॉर्म भर दिए उसमें किसी भी तरह का आप संशोधन कराना चाहते हैं तो उसकी डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि 9/4/2024 से 18/4/2024 इसका डेट रखा गया है। इस चीज को भी आप ध्यान रखिएगा। अब नीचे आ जाते हैं साथियों, यहाँ पर पोस्ट की बात करते हैं किस पोस्ट पर कितनी यहाँ पर सीटें खाली है और कितना आपको Salary दी जाएगी। तो पहले नंबर पे आप देखिए पद वाले कॉलम में देखेंगे तो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट का यहाँ पर पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर लेवल 5 के अंतर्गत है, जिसमें उनतीस हजार दो सौ रुपये आपको पेमेंट दिया जाएगा यदि आप इस पद के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो। अब यहाँ पर उम्र की बात करें तो इसमें 18 से 36 मांगा गया है और टोटल एक हजार बानवे सीट खाली है। दूसरे नंबर पे आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का, लेवल 2 के अंतर्गत आपको पेमेंट दिया जाएगा उन्नीस हजार नौ सौ रुपए और इसमें साथियों 18 से 33 वर्ष उम्र मांगा गया है और 8000 इसमें आपको बावन सीट देखने को मिल जाती है। टोटल यदि सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको 9144 टोटल सीट देखने को मिल जाती है, जिसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। अब इसके बारे में अदर जानकारी के बारे में बात करते हैं, जैसे कि ये जो फॉर्म है किस तरह अप्लाई किया जाएगा और फॉर्म भरने का यहाँ पर प्रोसेस इसका क्या रखा गया और कैसे सिलेक्शन इसमें होगा। तो देखिए साथियों, सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ यहाँ पर इसके फीस के बारे में, उसके बाद यहाँ पर एज के बारे में बात करेंगे, उसके बाद Salary की। तो देखिए साथियों, जो भी छात्र इसमें फॉर्म को अप्लाई करें उनको जो यहाँ पर पेमेंट देना पड़ेगा, आप नीचे आप आ जाएंगे स्क्रॉल करते हुए तो इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। जिसे आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो पेमेंट के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है कि कितना आपको पेमेंट देना पड़ेगा। वैसे मैं आपको बता दूं साथियों, जो पेमेंट इसमें रखा गया है, जो भी छात्र जनरल के अंतर्गत आते हैं या जो छात्र ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आते हैं या जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, उनको जो यहाँ पर पेमेंट देना पड़ेगा पाँच सौ रुपये पेमेंट देना पड़ेगा। कितना साथियों, पाँच सौ रुपये पेमेंट देना पड़ेगा।
बाकी साथियों यहाँ पर बात करते हैं कि इसमें किस तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर देखिए अंक शास्त्र से आपका 25 क्वेश्चन आएगा, 25 अंक का। इसके बाद सामान्य बुद्धि एवं तर्क से आपका 25 क्वेश्चन आएगा, 25 अंक का। और यहाँ पर साथियों सामान्य विज्ञान से भी क्वेश्चन आएंगे, सामान्य जागरूकता से भी क्वेश्चन आएंगे। टोटल 100 क्वेश्चन आपका रहेगा, ये चीजें आप ध्यान रखिएगा। बाकी साथियों आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, किस किस डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत पड़ेगी। वैसे जो भी आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं, जो कि जिस स्तर का रहता है, जैसे कि जिस Qualification के अंतर्गत आप अप्लाई करते हैं, उसी Qualification से आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर उसी तरह का ये जो फॉर्म है आप अप्लाई कर पाएंगे। अब साथियों यहाँ पर बात करते हैं किस पोस्ट पर यहाँ पर कितने यहाँ पर इसके अंतर्गत सीट आ रही है और क्या इसमें Qualification रखा गया है। जैसे कि मान लीजिए आप ITI के छात्र हैं तो ITI में बहुत सारे ट्रेड है, इसमें किन ट्रेडों को मौका दिया जा रहा है। तो ट्रेड यदि देखा जाए साथियों तो आप यहाँ पर नीचे आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है साथियों ITI वालों के लिए टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का, जो कि इसमें जो यहाँ पर रखा गया है फोर्जर एंड हीट ट्रीटर रखा गया है, फाउंड्री मैन है, पैटर्न मेकर है और यहाँ पर मोल्डर है, रेफ्रेक्टरी है। इसके बाद दूसरे नंबर पे आप देखेंगे तो यहाँ पर फिटर ट्रेड का भी मौका दिया जा रहा है, फिटर स्ट्रक्चरल है। उसके बाद यहाँ पर साथियों वेल्डर ट्रेड भी आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको fitter trade, carpenter, welder, plumber, pipe fitter और भी बहुत सारे ट्रेड आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर आपको मैकेनिक मोटर व्हीकल है। इसके बाद सामग्री हैंडल उपकरण, सब operator, crane operator, operator locomotive, rail crane, ये सभी ट्रेडें आपको देखने को मिल जाती है। इलेक्ट्रीशियन भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, mechanic auto, electrical and electronics भी देखने को मिलेगा, वायरमैन भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक भी है। इसके बाद यहाँ पर मैकेनिक पावर इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो और भी बहुत सारे ट्रेड आपको देखने को मिलेंगी, बहुत सारे ट्रेड इसमें दिए गए हैं, तो आप लोग अप्लाई जरूर कीजिएगा, इसको आप छोड़िएगा मत। ये ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा साथियों, मैं आपको बता देता हूँ, इसको जरूर आप अप्लाई कीजिएगा। और कोई भी किसी भी तरह की आपको जानकारी चाहिए इसके बारे में तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। और इसका आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट इसका डाउनलोड करना चाहते हैं, यथार्थ इसका आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ में मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर बानवे यहाँ पर टोटल यहाँ पर आपको पेज इसमें देखने को मिलेंगे, जिसको आप इसको आसानी से पढ़ेंगे तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगी।